पार्टी सचिन पार्ट के खिलाफ बड़ी कारवाई कर सकती है और हो सकता है कि उन्हें पार्टी से भी बाहर कर दिया जाए क्योंकि अगर इस बार उन्होंने सचिन पार्ट के खिलाफ कारवाई नहीं की तो कॉंग्रेस पार्टी का जो शीश नित्रत्व है वो बहुत कमजो दिखेगी और सचिन पाइलट बेहद मजबूत नेता दिखेंगे और ये कॉंग्रेस के नेता उन्हें नहीं देंगे इसलिए अब उन्हें कोई न कोई कारवाई तो करनी ही पड़ेगी लेकिन यहाँ बड़ा सवाल ये भी है कि क्या सचिन पाइलट भी ऐसा ही चाहते हैं यानि क्या वो खुद भी यही चाहते हैं कि कॉंग्रेस उन्हें पार्टी से बाहर निकाल दे अब दोनों के बीच एक तरीके का कॉंपेटिशन है दोनों आमने सामने हैं पार्टी और सचिन पाइलट सचिन पाइलट खुद यह चाहते हैं कि पार्टी उन्हें निकाल दे अ ताकि वो emotional card खिल सकें जैसे कि राहूल गांदी आजकल खिल रहे हैं। यानि सचिन पाइलट भी वही करना चाहते हैं जो राहूल गांदी कर रहे हैं। सचिन पाइलट भी अगर उन्ने निशकासित किया जाता है तो राहूल गांदी की ही तरह लोगों के बीच जाएंगे और कहेंगे मेरे साथ माइन्साफी हुई है लोगों के बीच जाएंगे कहेंगे कि मैं सवाल उठा रहा था और मेरा सवाल उठाना Congress party को अच्छा नहीं परंटी की पद्च का पद छोड़ दूंगा. पार्टी की सदस्थ ताब चोड़ दूंगा. और ये सब कुछ मैं राजस्तान की जनता के लिए कर रहा हूं. और अगर उन्होंने ऐसा किया तो राजिस्तान की जन्रता का दिल पसीच जाएगा और उन्हें अगले चुनाओं में फाइदा मिलेगा असल में राजिस्तान में मुख्यमंत्री अशोग गैलौत और सचिन पाइलिट की बीच ये मदभेद और टकराव आज का नहीं है नया नहीं है वर्ष 2018 में जब राजिस्तान में कॉंग्रेस की सरकार बनी तो